साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मजा मा केम छो कसा आहिस। साथियों, cheque matter जो कि usually section 138 NI एक्ट के तहत पेश किए जाते हैं, जिसमें परिवादी का ये कंटेंशन होता है कि उसके और अभियुक्त के मध्य सम्वयवहार रहे, जिसके पेटे concern accused के द्वारा चेक दिया गया, वो cheque bounce हो गया और नोटिस देने के बावजूद भी भुगतान नहीं किया गया, जिस कारण accused सेक्शन 138 NI एक्ट के तहत लाइबल है। कोर्ट में तीन प्रार्थना की जाती है। सबसे पहली बात, जो मूल राशि है उसका दुगना अमाउंट दिलाया जाए, accused को जेल भेजा जाए और भारी भरकम फाइन भी उस पर इम्पोज किया जाए और इसके अतिरिक्त अन्य का अनुतोष जो न्यायालय को ठीक लगे वो परिवादी को दिलाया जाए। साथियों, जब डिफेंस इन मैटर को कंटेस्ट करता है तो उसको डर होता है कि उसके खिलाफ सेक्शन 118 और सेक्शन 139 NI एक्ट का presumption है, परिवादी बढ़त में है और निश्चित तौर पर उसको सजा होनी ही होनी है, अब उसका कुछ नहीं हो सकता। तो मैक्सिमम जो accused हैं ये राजीनामे की तरफ आगे बढ़ जाते हैं। जबकि आपको एक बात मैं बता दूं कि सेक्शन 138 NI एक्ट का जो बेसिस है वो है लीगल इन्फोर्सेबल डेट, और लीगल इन्फोर्सेबल डेट प्रूव करनी है परिवादी को। भले ही कानून में presumption है सेक्शन 118 का और सेक्शन 139 का, उसके बावजूद भी सब कुछ प्रूव करना है परिवादी को। अगर परिवादी अपना केस प्रूव कर पाता है तभी कोर्ट जो है प्रिजम्पशन ड्रॉ कर पाएगा। साथियों, इसी पर्सपेक्टिव में एक इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस है ऑनरेबल मद्रास हाई कोर्ट की। सबसे पहले आप साइटेशन को जो है नोट करें, 2022 वॉल्यूम 2 NIJ, ये बुक का नेम हो गया, पेज नंबर 48। साथियों, इस मामले के फैक्ट्स क्या थे कि a complaint is filed before the judicial magistrate, कि यह कंप्लेंट जो है फाइल की गई बिफोर जुडिशियल मजिस्ट्रेट, जिसमें क्या लिखा गया कि accused और परिवादी के बीच सम्वयवहार थे, जिसके पेटे accused ने एक चेक दिया और वो cheque bounce हो गया। अल्टीमेटली उसे नोटिस दिया गया और उसके द्वारा भुगतान नहीं किया गया, जिस कारण concern परिवादी को सेक्शन 138 NI एक्ट के तहत परिवाद पेश करना पड़ा। साथियों, जब ट्रायल पूरा चला तो वहाँ पर कोर्ट ने ये लिखा कि जो स्टेटमेंट है परिवादी के ये टोटली अनबिलीवेबल है और सामान्य अनुक्रम में ऐसे स्टेटमेंट्स को बिलीव नहीं किया जा सकता, जिस कारण ये परिवाद खारिज किया जाता है और accused को बरी किया जाता है। मामला जो है हाईकोर्ट तक गया और कोर्ट ने ऑब्जर्वेशन क्या दिए कि in the light of judgment of honourable Supreme Court in Simon C Abraham versus State of Kerala and judgment of honourable Supreme Court cited as 2019 volume 2 M L J criminal page number 327, the initial burden to prove the legal enforceable debt is on the complainant. और यदि उस बर्डन को कंप्लेनेंट डिस्चार्ज नहीं कर पाता है और इनिशियली लीगली इन्फोर्सेबल डेट को प्रूव नहीं कर पाता है तो वहाँ पर किसी भी रूप में प्रेजम्पशन ड्रॉ करके हम concern accused को कन्विक्ट नहीं कर सकते हैं। कोर्ट का ये कहना है that approach of trial court is within the parameter of law. In fact, the complainant is having the duty to prove the initial burden that he is having the capacity to lend the huge amount. Further, it is totally unbelievable in this case that for the loan given in the year of 2008, he received the check in the year of 2018. That itself would be sufficient to disbelieve the case of the complainant. Accordingly, the court is of belief that there is no reason to interfere in the judgment of the concerned trial court. The appeal is hereby dismissed. तो कुल मिला के कोर्ट ने यह माना कि जो इनिशियल बर्डन है वो परिवादी पर है और परिवादी को अपना केस साबित करना है। अगर परिवादी अपना केस साबित नहीं कर पाता है तो उसका भरपूर फायदा डिफेंस को मिलेगा। तो साथियों, भले ही 118 और एक सौ उनचालीस एन आई एक्ट में प्रिजम्पशन है, जिसका अभिप्राय ये नहीं है कि परिवादी सक्सीड हो गया, परिवादी जीत गया। आप केस में संदेह पैदा करें, आप जिरह करें और जिरह को एट लेंथ करें और आपका सारा टारगेट कंसर्न परिवादी की फाइनेंशियल कैपेसिटी पर होना चाहिए। अगर परिवादी की फाइनेंशियल कैपेसिटी को आप डिस्प्रूव करते हैं, उसे अनबिलीवेबल करते हैं और ये साबित करते हैं कि he is not in the capacity to lend such huge amount, और इसके साथ साथ जो ट्रांजेक्शन्स का सीक्वेंस है उसको भी डाउटफुल करते हैं, तो निश्चित तौर पर आपको विजयश्री हासिल होगी ही होगी। इसके अतिरिक्त साथियों, मैंने अपनी अनेकों वीडियो में कहा है कि यदि आपको चेक मैटर में चैन से सोना है तो आपको अभी जागना होगा। अगर निचली कोर्ट में मेहनत नहीं करी या अपने अपीलेंट कोर्ट तक मेहनत नहीं करी तो आपको हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट किसी भाव सुनने नहीं वाली है। स्कोप बहुत कम हो जाएगा और अल्टीमेटली आपको जेल जाना होगा, भले ही आप कितने इनोसेंट हो। तो जब आपको नोटिस आए चेक मैटर्स में तो आप जाग जाओ, उसका एक प्रॉपर रिप्लाई सबमिट करो और इसके साथ साथ आप ट्रायल को लड़ो बेहतरीन तरीके से। आप हर एक बिंदु पर जो है जिरह करो, चाहे वो लेंडिंग कैपेसिटी हो, चाहे वो चेक हो या वो अदर पर्सपेक्टिव हो। निश्चित तौर पर जब आप जिरह करेंगे तो उसका उत्तर परिवादी नहीं दे पाएगा और उसका फ़ायदा आपको मिल जाएगा। तो घबराने का नहीं है साथियों, हमें केवल और केवल लड़ना है टेक्निक के साथ में, निश्चित तौर पर जो है हम जीत जाएंगे। तो साथियों, अगर आपको वीडियो समझ में आया, अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।